पूर्णय जिले के 22 परकरना दर्गत मिनापूर पंचायत के बाजबेरिया गाउं में असरफ फ्यूल सेंटर का 22 आरज़डी विधायक सायद रुकमुद्दीन अहमद ने फिदा कार्ट कर सुभारम किया वहीं इस पेट्रोल पंप के खुल जाने से छेतर के लोगों में एक खुसी की लहर जाग उटी है इसका मुख करन है कि इस छेतर में लगभग 15 किलोमीटर तक कोई भी पेट्रोल पंप नहीं होने के कारण यहां के अस्थानिय लोगों एवं फिसानों को काफी दिक्कतों का शामना करना पड़ता था वहीं उत्गाटन के बाद विदायक ने अपने हाथों से लोगों के वाहर में तेल भरते नजर आये इस मोके पर 22 आरजडी विदायक सेद रुकुन उद्दिन अहमद ने बताया कि ग्रामिंग छेतर के लोगों को परती दिन तेल खरिदने के लिए 10 से 12 किलोमीटर दूर जाना पड़ता था जिससे सभी को काफी कटनायों का सामना करना पड़ता था वहीं इस पेट्रोल पर्म के खुल जाने से इलाके के सभी किसानों से लेकर वहां चाल को तक को अब दिकतों का सामना नहीं करना पड़ेगा वहीं इस उद्गाटन समारों में आये कुछ लोगों से बात करने पर उन्होंने बताये कि असरक फिल्ड सेंटर के खुल जाने से इलाके में खुशी की लहर है अब हम सब को तेल के लिए दूर नहीं जाना पड़ेगा और समय पर ही यहाँ तेल उपलब्ध हो जाएगा सब्सक्राइब देखें आज बाजबेरिया में असरफ वेल सेंटर का उद्गाटन था और इस उद्गाटन में पूरे च्छेति से लोग आए यहाँ इसकी बहुत ही आवशक्ता थी जब तक यह पंप कायम नहीं वा था तो सुदूर ग्रामिन छेतर से लोगों को 22 या फटकी जाकर तेलेना पड़ता था अब जन सुविधा के मदे नजर यह बहुत ही आवशक महत्कून था कि ग्रामिन छेतर में एक पेट्रल पंप की अस्थापना हो वहां से यहां के किरिशकों को खासकर यहां का यह किसी पर आदालित छेतर है किसानों को जो समस्या होती थी उनके लिए बहुत अच्छा एक क अब सरकार सजग है और यह विभाग भी सजग है अब कहीं से भी जनता को ठगने का काम करने की कोशिज जो भी करेगा मिस्शीब वो महीं से लौक हो जाता है अब इस बात की उमीर नहीं की जा सकती है आज आपके पंचायत में पेट्रोल पम का शुबारम हो आज इससे आपके जनता को और यहां के लोगों को फटकी जाना पड़ता था या बहुत लोग दलकोला भी जाते थे अपने टेलर से ड्राम लेकर तो इससे लोगों को बहुत आसानी हो गया तेल के क्वालेटी में कोई समझोता नहीं वो बहुत अच्छा रहेगा और जाहिर सी बात है कि जब अच्छा रहेगा तो लोग आएंगे आप मेरे चैनल के मादेन से शेतरवासियों को क्या संदेज देना चाहते हैं कि जो पेट्रॉल पम खुला है सारे लोगों को हम अपने तरफ से मबार्गबाद भी देते हैं और उम्मीद करते हैं कि बहुत अच्छा चलेगा और लोगों का सायोग भी रहेगा और पेट्रॉल पम के तरफ से भी लोगों को किसी तरह का शिकायत का मौका नहीं मिलेगा मैं सेयद शमसुद्दीन मुख्यापरतिन दी गिराम पंचात राजमिनापूर यहां पे फुल सेंटर का असरफ फुल सेंटर का सुभारम किया गया जिसका फिता कटकर 22 विदायक सरुद्दीन आबंद्य अपने हातों से कटा है इनके बनने से छेतर वास्य को कितना लाभूप मिलेगा यहां से 10 किलो मीटर दूर फटकी पम था हमारे किसान लोग है खास कर ग Egg Prince ौन्हेशित मिनापूर वाड नमर चार आपका नम सान वाजमिन प्रवाज़ के बाड़े में क्या रहा है आपके बहुत खुस नसीब हैं अब लोग कभी भविस में नहीं सोचेते कि हम लोग के गाउं में 20 तरेगा पेट्रोल पम खुलेगा खासकर हम लोग किसान आदमी हम लोग को काफी फटकी या कहणिया पेट्रोल लाने जाना पड़त था अब हम लोग लगबग 10 किलो मिटर अब हम मेरा घर में तो हमको तो सुविदा हुआ ही लेकिन हमारे आसपात जो गाउं है खुटिया ग्योमा है हडीपूर है सजेना है मेरा पूरा पंचादी इसको बहुत आसाने होगा तिल आपके करीब में कहीं मिलती तो क्या सही दा हम पर तेल तो उधर भी मिलता है लेकिन दूर बहुत जाना पड़ता है समय बरबाद होता था अब यह चीज़ नहीं होगा हमको कम समय में जल्दी तेल मिल जाएगा यह बैरिया मार्केट कोई सेंटर जो असरफ फोला गिया है इन से यहां के किसानों को क्या लाब मिलेगी किसानों को भी रात मिल जाएगा पहले किसान या फिर आम जनी यहां के जो ग्रामी कितरे दूर तिला लोग बहुत दूर फटकी जाना पड़ता था इधर ने तो कट्यार साइट जाना पड़ता था इतना दूर लेकिन अभी बहुत खुसी की बात है जब यहां बिलकुल अपना लोकल में पेट्रोल पम हो गय की हमारी नजार पल पल पदलती देश और दुनिया की हर खबर पाईए सीधा अपने मोबाई पार ऐसे ही खबरों के लिए करें सेट 24 लाइब को सब्सक्राइब साथ ही साथ दिए अगर बैल आइकन को भी दबाएं